क्या आपको कंप्यूटर चलाना आता है? अगर आपको कंप्यूटर चलाना आता है तो क्या आपको सारे के सारे shortcut कीज़ के बारे में पता है? मुझे पता है, आपको नहीं पता होगा। सच्ची सच्ची बताना, कमेंट में करके बताना आपको पता है या नहीं पता है। अगर पता है तो कितने पता है ये भी कमेंट में करना। तो यार देखो, जिसको नहीं पता है ना, अ, मैं उसको आज एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला जो बहुत ही फाड़ू एप्लीकेशन है। उसमें क्या है कि आपको कंप्यूटर के सारे के सारे जितने भी होते हैं सारे के सारे shortcut की के बारे में उसमें बताता है और बहुत ही आसान तरीके से उसमें समझाता है। तो आपको अब कंप्यूटर चलाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और आप उसको पढ़ लेंगे एक बार अच्छे से तो आपको सारी शॉर्टकट ही पता हो जा पता हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, सीधा प्ले स्टोर पे जाना है। सॉरी, ये प्ले स्टोर पर मैंने लॉक लगाया हुआ है। तो प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपको करना क्या है, learn computer keyboard shortcut keys, इसको सर्च कर लेना है। इसको सर्च कर लेंगे तो ये आएगा और इसको डाउनलोड कर लेना है। मैंने इसको डाउनलोड कर चुका है पहले से ही। इसको डाउनलोड कर कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद इसको करना है ओपन। <clears throat> अब ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शंस दे रहा है जो कि विंडोज़ है, मैक है जो एप्पल का होता है, आपको पता ही है, मोर app, एग्जिट, रेटस, ये एग्जिट मतलब बंद, इसको बंद करने के लिए, और फेवरेट मतलब ये सब फालतू है, रेटस। आप विंडोज़ पे क्लिक करके सीधा करना क्या है, यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारे ऑप्शंस दे रहा है, जैसे Windows, Windows basic, M S DOS, M S paint, यहाँ पे बहुत सारे के कंप्यूटर के सारे के सारे ऑप्शंस दे रहा है, आपको देख सकते हैं। टैली, यहाँ टैली तक दिया हुआ है इसमें। <clears throat> उसके बाद इसमें V L C media, M X player, यहाँ पे मतलब वीडियो मीडिया प्लेयर के भी ऑप्शंस आपको दे रहा है। और यहाँ एडबब, एडबब, एडबब नहीं सॉरी एबब <laughs> एड एडब, हाँ एडब यहाँ पे दे रहा है, जैसे फ़ोटोशॉप के लिए मतलब फ्लैश, क्या क्या ऑप्शंस दे रहा है आपको। बहुत ही आसान है इसमें। जैसे आप मेरे को मान लीजिए आपको करना है विंडोज़ बेसिक का, तो विंडोज़ बेसिक पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसे आ जाता है, जैसे शॉर्टकट, ये short की पहले लाइन में short की है और दूसरी लाइन में डिस्क्रिप्शन, जैसे कि विंडोज़ प्लस ए। अब विंडोज़ प्लस ए एक साथ अगर आप वो टाइप करते हैं तो उसमें आपका ओपन द एक्शन सेंटर, एकदम आसान है दोस्तों। ऐसे पढ़ पढ़ के आप Windows plus B highlight the notification area, जो नोटिफिकेशन रहता है उसको हाईलाइट कर सकते हैं आप। विंडोज़ प्लस सी लॉन्च, ऐसे मतलब बहुत ही दिया हुआ है इसमें, कितने पूरा मतलब क्या क्या दिया है, इतना मतलब इतना ज़्यादा दिया हुआ है, सारे के सारे short की इसमें आपको मिल जाएंगे। अब ये था विंडोज़ बेसिक का। अब विंडोज़ बेसिक से हट के देखें तो एम एस डॉस होता है। अब एम एस डॉस में जाकर देखते हैं तो इसमें भी शॉर्टकट देखो, जैसे एक्स कॉपी में <clears throat> x type करके कॉपी लिखना होता है तो वन One location to another copy multi multi multiply files direction drives मतलब क्या क्या सब दे रहा है। अब मैंने कंप्यूटर कोर्स किए नहीं है तो मेरे को पता नहीं है कैसे कैसे <laughs> क्या होता है। तो इसमें आप अपने हिसाब से देख लेना, अगर आपको कंप्यूटर कोर्स मतलब कर रहे हो तो आपको short की देखना तो ये वैसे ये मेरे काम का नहीं है। तो वापस चलते हैं। अब एम एस पेंट, अब भैया जिसको पेंटिंग वगैरह वगैरह में बहुत इंटरेस्ट है तो उसके लिए अच्छा खासा app है। एम एस पेंट में वो जाकर, पेंट में सॉरी <laughs> जो भी हो, उसमें जाकर आप आराम से देख सकते हैं। एफ एफ इलेवन अगर शॉर्ट की मतलब शॉर्ट की एफ इलेवन करके कीबोर्ड पे एक बटन होता है जिस पे लिखा होता है एफ इलेवन, उसको आप अगर क्लिक कर रहे हैं तो देखिए वी ए क्या है, picture in full screen mode. इस अब अगर इसको आप क्लिक करते हैं तो फुल स्क्रीन में वो जो फ़ोटो रहता है, प्रिंट जो किए रहते हैं आप, उसको फुल स्क्रीन में दिखाता है। और एफ़ ट्वेल्व दबाने से save the picture in new file, मतलब एफ़ ट्वेल्व दबाएंगे तो सीधा आपका पिक्चर सेव हो जाता है आपके स्टोरेज, कंप्यूटर स्टोरेज में। यहाँ से ऐसे ही बहुत सारे ऑप्शन दिया हुआ है। एम एस पेंट से बाहर चलते हैं। अब इसमें क्या था, एम एस वर्ड, ये कंप्यूटर के सारे क्या बोलते हैं पार्ट होते हैं। शिफ्ट, शिफ्ट करके एक बटन होता है जो shift plus F four, F four करके भी एक बटन होता है, जैसे एफ इलेवन एफ ट्वेल्व था भी ऊपर पहले वाले में। तो ऐसे ही फाइंड नेक्स्ट मैच, पता नहीं मुझे क्या होता है। <laughs> यहाँ पे कंट्रोल प्लस ई ऐसे सेंटर है पैराग्राफ, मुझे ये भी नहीं पता भैया, मैंने कंप्यूटर चलाई नहीं, मैं फ़ोन से ही काम कर लेता हूँ अपना, कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी कंप्यूटर की। तो ऐसे करके आप सारी short की सीख सकते हैं, आपको बहुत ही आसान होगा। और यहाँ पे कुछ इंटरनेट से, सॉरी इंटरनेट से भी दिया हुआ है, जैसे क्रोम पे हम चलते हैं। अब क्रोम में अगर आप कंप्यूटर चलाते हैं control plus shift plus J, अगर ये आप तीन एक साथ टाइप करते हैं तो ओपन the console window. मेरे को पता नहीं है भैया, देखो मैं पहले बता दे रहा हूँ ये क्या होता है। आ, ये एफ़ फाइव दबाते हैं तो इसका मुझे पता है रिलोड करंट पेज, मतलब कि जैसे इंटरनेट स्लो पड़ जाता है तो दिक्कत होती है, तो उसको फिर से रिलोड करने के लिए एफ़ फाइव आराम से दबा दीजिए, वो फिर से रिलोड हो जाता है। जैसे मतलब एक प्रकार से बोले तो रिफ्रेश हो जाता है। F eleven toggle full screen mode, अब भैया मेरे को पता नहीं, शायद फुल स्क्रीन मोड में दिखाता होगा, अब क्या पता पूरा मतलब स्क्रीन पे दिखा रहा होगा। अब कंट्रोल प्लस ए आता है, जैसे select everything one a page, मेरे को नहीं पता भैया, जैसे स्क्रीन शॉट जैसा होगा कुछ इसमें। उसके बाद control plus L plus D, नहीं कंट्रोल प्लस डी है सिर्फ, control plus D add a boot, sorry Add a book add a bookmark for the page currently open, पता नहीं मुझे क्या होता है। चलो इसको हम ले चलते हैं पीछे। और शायद कंप्यूटर में फायरफॉक्स करके कोई ऐप होता होगा, एप्लीकेशन। चलो रिफ्रेश करंट, चलो ये सब तो आपने देख लिया। अब एडिटर के बारे में आ, कुछ जान लेते हैं। यहाँ पे दिया है नोटपैड। अब भैया नोटपैड क्या होता है तो मुझे पता नहीं है। एफ थ्री shortcut की जैसे इसमें होता है find the next word if it is used find option. मेरे को पता नहीं है भैया, मैं पहले बता दे रहा हूँ, मैंने चलाया वाला है नहीं। चलो इसको छोड़ो। अब वी एल सी, खास करके वी एल सी कंप्यूटर में ज़्यादातर वी एल सी मीडिया ही चलता है। एम एक्स प्लेयर कौन चलाता है और ये ये सब का पता नहीं मुझे। तो वी एल सी में जाके देखते हैं, शिफ्ट प्लस डी बी दबाने से क्या होता है, next title, shift plus G history back. भैया क्या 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 है यार इसमें, चलो कोई नहीं, पीछे चलते हैं। अब इसमें क्या है, फ़ोटोशॉप। फ़ोटोशॉप तो भैया बहुत ही काम की चीज़ है, ज़्यादा आपको मज़ा आएगा इसमें। तो कंट्रोल प्लस एफ, जैसे कि लास्ट फिल्टर, पता नहीं किया नहीं है मैंने। Control plus shift plus F fade, पता नहीं क्या गया इसमें। चलो भैया आप अपने हिसाब से देख लेना इसमें क्या क्या है। Control plus C plus copy, control plus C, इससे क्या होता है, कॉपी होता है। Control plus T file transfer transfer क्या होता है, ट्रांसफॉर्म होता है। कंट्रोल प्लस भी पेस्ट होता है। कंट्रोल प्लस एक्स कट होता है। Control control plus Z undo होता है। Control plus shift plus C copy market. ये तो आप लोगों के काम की चीज़ है, हमें क्या पता। अब यहाँ पे बहुत सारे यार फ़ोटो एडिटिंग के बहुत सारे ऐप दिए हुए हैं। यहाँ पे भैया टैली, अब टैली तो भैया आपको पता है बहुत हार्ड होता है, तो इसमें तो अगर आप सारे shortcut की जान जाते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। जैसे F one to select a company, to select a to to select the accounts button and inventory buttons. आप देख लेना, मुझे क्या पता। तो यार ऐसे करके बहुत ही बढ़िया ऐप है। तो आप अपने हिसाब से आपको जिस चीज़ का मतलब shortcut की सीखना होगा, मतलब ऐसे कंप्यूटर चलाते चलाते भी आप अपना फ़ोन का फ़ोन में ये कर सकते हो, देख देख के चला सकते हो। तो आप जानो आपको क्या करना है, मैंने तो बता दिया, आप आगे आपको क्या करना आप खुद देख लेना। तो यह वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना, कमेंट करना। जो करना होगा वो करना, जो नहीं करना होगा वो भी करना। तो भैया चलते हैं और मिलते हैं अगले वीडियो में।